Hello friends, welcome to JMC class. फिर लाए हैं हम Reasoning का एक Non verbal चैप्टर से संबंधित एनालॉगी चैप्टर। एनालॉगी चैप्टर में जैसे कि क्वेश्चन में देखने को मिल रहा है कि उत्तर आकृतियों में से उस आकृति को ज्ञात करना है। ये मतलब कि है प्रश्न आकृति, ये है प्रश्न आकृति, प्रश्न आकृति, लेकिन ये है उत्तर आकृति, यानी ऑप्शन जो है वो है उत्तर आकृति मेरे दोस्तों। तो वही बोल रहा है कि उस उत्तर आकृति को ज्ञात करें जो श्रृंखला को जारी रख सके, यानी एक श्रृंखला से दो श्रृंखला में जारी है, तीन श्रृंखला से चार श्रृंखला में जारी है, उसी तरह चार श्रृंखला से पांच श्रृंखला में जारी है, फिर पांच श्रृंखला से छह श्रृंखला में जारी कैसे होगा। तो अब हमें देखना है कि इस ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन को आगे रखेंगे कि पांच श्रृंखला को जारी करके छह श्रृंखला तक इस क्वेश्चन को ले जाए। तो अब हम देखते हैं क्वेश्चनों में कि फर्स्ट वाले श्रृंखला में क्या किया है कि इसने एक स्वास्तिक को बनाया है, लेकिन स्वास्तिक को अगर ऐसे खींच देता तो ये स्वास्तिक हो जाता है, लेकिन इसने क्या किया है स्वास्तिक को प्लस वाले इंडिकेट को कि इसने स्वास्तिक को एक ठीक स्वास्तिक खींचा है, लेकिन एक स्वास्तिक में इसने एक लाइन को छोड़ दिया है। तो ये आगे वाले में क्या किए हैं कि फर्स्ट अकॉर्डिंग टू सेकेंड में इसने किया है कि ये जो है सो इसने मतलब कि जैसे कि मिरर में होता है कि ऊपर वाला नीचे आ जाता है, तो इसने ऊपर वाले को यानी नीचे वाले को ऊपर कर दिया है, लेकिन ऊपर जो इसका स्वास्तिक है इसने नीचे कर दिया है सेकेंड में, लेकिन फर्स्ट में जो नीचे है वो सेकेंड में कर दिया है। उसी तरह इसने थर्ड में क्या किया है, थर्ड में इसने किया है कि ये जो राइट साइड में है उसको इसने लेफ्ट साइड में ला दिया है, यानी कि मिरर के अनुसार। फिर इसने जिस तरह वाटर इमेज में होता है कि इसने ऊपर वाले को क्या किया है कि अगर राइट साइड में है तो इसने लेफ्ट में ले लिया है। फिर क्या किया है, नीचे में जैसे कि ये लेफ्ट में है तो ये राइट में ले लिया है। उसी तरह इसमें क्या होगा, पांच नंबर में, पांच नंबर में आप देखिए कि इसने अगर ऊपर में इस साइड में लिया है तो नीचे में क्या होगा कि इसी साइड में खींचेंगे, नीचे में क्या होगा इसी साइड में खींचेंगे। जिस तरह यहाँ पे इस साइड में था तो राइट में भी इस साइड में यहाँ लाके लेफ्ट साइड में यहाँ खींच दिए। जैसे कि यहाँ नीचे में था तो ये भी ऊपर में इसी साइड में खींचा, इसी साइड में ये नीचे में खींचे थे तो इस साइड में ही नीचे खींच दिया। उसी तरह इसमें क्या करेंगे कि ऊपर में है तो नीचे में खींच दिए। अब क्या करेंगे, ये लेफ्ट में ऊपर की ओर है तो हमको क्या करना है, लेफ्ट में ही नीचे की ओर खींच देना है। फिर राइट में क्या करना है कि नीचे की ओर है तो इसको ऊपर कर देना है, इसको क्या करना है ऊपर कर देना है। तो ये ऑप्शन जिसमें होगा वो मेरा आंसर होगा। तो ए नहीं होगा, बी देखते हैं नहीं होगा, फिर सी मैच कर रहे हैं तो नहीं हो रहा है, लेकिन डी में क्या कर रहा है कि ये सॉरी लिखा गया था तो इसमें डी में मेरा ये सही मिल रहा है, ऐसे करके किया है और इसने ये ऐसे कर दिया है, तो डी मेरा ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों। तो आशा करते हैं आप लोग इस क्वेश्चन को आसानी से समझ गए होंगे। इसको अगर आप ध्यान से देखिएगा तभी इसका आंसर निकल पाएगा। लेकिन विद्यार्थीगण क्या करते हैं कि इसको तेजी से बनाने के क्रम में थोड़ा सा मिस्टेक कर देते हैं और वो रेलवे जैसी एग्जामों में, जैसे कि उस पर वन बाई थ्री कट ऑफ होता है कि जीरो पॉइंट टू फाइव नहीं, जब बल्कि एक पे तीन होते हैं। अगर आप एक गलत तीन गलत कर, जैसे एग्जाम में SSC के एग्जाम में चार पे एक होता है, लेकिन रेलवे में तीन पे एक होता है, तो आप एक नंबर को खो देंगे। एक नंबर को तो खोएंगे ही, लेकिन सही में से अभी आपका नंबर कट जाएगा। तो आप इसको कोशिश होके बनाइएगा और इस वीडियो को आप अगर समझ गए होंगे तो आगे से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इस वीडियो को समझ के गलती नहीं कीजिएगा। तो थैंक यू दोस्तों, आप इस वीडियो को समझ गए होंगे। मैं आशा करता हूं कि आप लोग मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि आपको अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you very much.
Hello friends, JMC class में आपका स्वागत है। हमारा लक्ष्य आपको फ्री में एजुकेशन देना है और आपको अपने लक्ष्य तक पहुंचाना है। हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का टेस्ट सीरीज।